हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही फेमस और मज़ेदार चने के दाल का हलवा। और जब भी आपका मन करे कुछ मीठा खाने का तो आप इसे बनाकर ज़रूर खा सकते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाकर 25 से तीस दिन तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं, ये कभी ख़राब नहीं होता है। तो चलिए हम देख लेते हैं कि चने दाल का हलवा हम किन किन चीज़ों से बनाते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चना दाल का हलवा बनाने के लिए हमें दाल की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने चना का दाल लिया है और इसको तीन चार पानी से अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे और चार से पाँच घंटे के लिए इसको भिगो देंगे ताकि ये हमारा दाल अच्छी तरीके से फूल जाए। तो मैंने इसको तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके पानी हम निकाल देंगे। इस तरीके से हमारा दाल फूल जाना चाहिए ताकि अच्छी तरीके से ये हाथों से टूट जाए। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले एक बर्तन में ये सारा दाल हम ट्रांसफ़र कर देंगे और इसमें दो तीन कप के करीब हम दूध डालेंगे और दूध से ही इसको पकाना रहता है। दूध से जब हम ये हलवा पकाते हैं तो चने के दाल का हलवा का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इसको डालकर हमें हाई फ्लेम पर अच्छी तरीके से उबालना है और बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे और ढक्कन ढक के इसको पकाएंगे। आप चाहें तो दाल को उबालने के लिए पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर दूध से भी आप इस दाल को पका सकते हैं। तो हमें इसको हाई फ्लेम पर चालीस से पचास मिनट तक अच्छी तरीके से पकाएंगे ताकि ये दूध अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ड्राई हो गया है दूध और हमने अच्छी तरीके से इसको पका लिया है। इसको कुछ देर के लिए हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी के जार में डालकर इसको अच्छी तरीके से हमें पीस लेना है। दाल को हमने पीस के रेडी कर लिया। इसको फैला लेंगे ताकि अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। दाल को हमें ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, दानेदार पीसना है ताकि हमारे दाल के हलवा का टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। तो चलिए इसको हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और इसको अच्छी तरीके से हमने गर्म करके इसमें दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से हमें भूनना है। शुरुआत में हमें दाल को हाई मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से भूनना है। जब ये दाल हमारी भून जाएगी तब हमें लो मीडियम फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे। जब दाल को हम दरदरा पीसते हैं तो जब हलवा बनाते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है और बहुत ही बेहतरीन लगता है ये खाने में। तो आप चाहें तो इसको भूनने के समय इसमें घी भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने इसको इसी तरीके से सूखा भुना है। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने इसको अच्छी तरीके से भून लिया है लगातार चलाते हुए और दाल भी हमारी एकदम अच्छी तरीके से भून चुकी है और एकदम मज़ेदार खुशबू भी आने लगी है। और इसको इस तरीके से भूनना है ताकि एकदम पाउडर जैसे हो जाए। तो यहाँ पर देखिए एकदम बढ़िया हमने भून लिया है। ये हमारा दाल भून के रेडी हो चुका है। दाल हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है। इसको कुछ देर के लिए ठंडा करने के लिए रख देंगे साइड में। और चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने एक बर्तन में देसी घी डाला है दो कप के करीब। इसमें लौंग और छोटी इलायची डालेंगे और कुछ मैंने यहाँ पर ड्राई फ्रूट काट के रखे हुए थे, kishmish, काजू, बादाम और यहाँ पर नारियल। मैंने छोटे छोटे बारीक टुकड़ों में इसको काट लिया था। इसका पेस्ट नहीं बनाना है, नहीं इसको दरदरा पीसना है। तो इस तरीके से जब ये हम दाल में डालते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर हम दो कप हमने दाल का इस्तेमाल किया था तो 2 कप इसमें हम चीनी भी ऐड करेंगे और इसमें डालेंगे 2 कप हम दूध और इसको अच्छी तरीके से हमें पका लेना है। तकरीबन हमने 2-3 मिनट तक अच्छी तरीके से ड्राई फ्रूट को फ्राई किया था और इसके बाद हमने चीनी ऐड कर दी है, उसको हम मिला लेंगे और हमने दूध को ऐड कर दिया। आप चाहें तो यहाँ पर पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो। इसको 4 से 5 मिनट तक पकाएंगे। थोड़ा सा इसमें हमने फूड कलर का इस्तेमाल किया है, वो भी हमें ऐड कर देना है और 4 से 5 मिनट तक इसको अच्छी तरीके से हमें पकाना है ताकि इसमें एक उबाल आ जाए और ये हमारी चाशनी रेडी हो जाए। तो हम हमने इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से पका लिया है और ये हमारी चाशनी रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम वो दाल ट्रांसफ़र कर देंगे। 3 से 4 मिनट तक इसको पकाएंगे और आप चाहें तो इसमें kewra वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। तो हमारी चाशनी रेडी है। इसमें हमने जो दाल को भून के रखा हुआ था वो ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको लगातार चलाते हुए हमें पका लेना है। तो 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरीके से हम पकाएंगे। लगातार हमें चलाना है, नहीं तो नीचे से ये लगने लगता है और बहुत ही जल्दी हार्ड हो जाता है। तो हमें हार्ड नहीं करना है और इसे हमें थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में रखना है। तो हमने इसको अच्छी तरीके से मिला लिया है और इसको हमें अच्छी तरीके से पकाना है। ध्यान दें, जब इसमें हम दाल ट्रांसफ़र करेंगे तो एक हाथ से हम दाल इसमें डालेंगे और एक हाथ से हमें चलाते रहना है, नहीं तो इसमें रोड़े बन जाएंगे और हमारी ये हलवा अच्छा नहीं बन पाएगा। तो हमने एक हाथ से इसको डाला है और एक हाथ से इसको अच्छी तरीके से चलाया है। तो हम लगातार इसको चलाएंगे और इसको अच्छी तरीके से पकाएंगे। तो जब तक कि पकाएंगे नीचे से ये छोड़ने ना लगे। तो यहाँ पर आप देखिए ये हमारा दाल का हलवा एकदम परफेक्ट रेडी हो रहा है और इसको हमने अच्छी तरीके से पका लिया है। अब यहाँ पर देखिए ये बर्तन नीचे से छोड़ने लगा है और घी भी ऊपर आ गया है। तो हमारा ये दाल का हलवा एकदम परफेक्ट बनके रेडी हो गया है। चम्मच हम लगातार चलाते रहेंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे और कुछ देर के लिए रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और अच्छी तरीके से सेट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये हलवा ठंडा हो चुका है और बहुत ही बेहतरीन लाजवाब ये हमारा हलवा बनके तैयार हो गया है। इसको करते हैं सर्व। आप चाहें तो इसको इस तरीके से भी खा सकते हैं या फिर कतली वाला हलवा भी बना के खा सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ेगा कतली वाले हलवा के लिए। तो यहाँ पर हमको ये हलवा बनाने के लिए थोड़ा सा कम शुगर का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये हमारा एकदम परफेक्ट बेहतरीन दाल का हलवा बनके रेडी है। तो इस तरीके से चने दाल का हलवा आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपने घर वालों को बनाइए और उनको खिला के उनका दिल खुश करिए। तो ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करें। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। हमेशा की तरह इस रेसिपी को आप रमज़ान में ज़रूर ट्राई करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।